नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sachin और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए kaamkikhabar। तो दोस्तों, बहुत लोगों की आजकल हमारे पास भी शिकायतें आती हैं कि हमारे घर पर जो है पॉलिसी डॉक्यूमेंट की कॉपी नहीं आई है, कंपनी ने पॉलिसी डॉक्यूमेंट हमें भेजे ही नहीं है। तो दोस्तों देखिए क्या है कि कोरोना काल के चलते हुए बहुत सारी इंश्योरेंस कंपनी के ऑपरेशन जो है अपनी पूरी तरीके से फुल स्पीड में काम नहीं कर पा रहे हैं, उनको कहीं ना कहीं कुछ चैलेंजेस आ ही रहे हैं। तो इंश्योरेंस कंपनी ने सब ने मिलकर जो है IRDA जो इंश्योरेंस रेगुलेटर है उनको लिखा था कि कुछ टाइम के लिए हमें इस तरह की जो पॉलिसीज़ फिजिकल कॉपी हमें लोगों के घर पे भेजनी पड़ती है उसमें कुछ रियायत दी जाए। तो इसी का लेटर का जवाब देते हुए IRDA ने सभी इंश्योरेंस कंपनीज़ को ये एक लेटर लिख के दिया है कि हम आपको जो है कुछ टाइम के लिए रियायत देते हैं कि आप जो है पॉलिसी डॉक्यूमेंट कस्टमर्स के घर पर फिजिकली ना भेजें और उनको इलेक्ट्रॉनिक ही भेजें। मतलब आपको ईमेल पर या आपके WhatsApp पर या आपको किसी भी और इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से ही आपको वो पॉलिसी भेजें। साथ ही साथ उन कंपनियों को ये भी निर्देश दिए गए हैं कि आप जो सिग्नेचर्स लेते हैं यानी ब्लू पेन वाले सिग्नेचर होते हैं एप्लीकेशन फॉर्म या प्रपोजल फॉर्म के ऊपर, उसको भी आप अगर नहीं लेना चाहते तो उसकी भी ज़रूरत ख़त्म हो गई है। उसकी जगह आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म भरवा सकते हैं और सिग्नेचर की जगह ओटीपी को वेरीफाई करवा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें काफ़ी सारे पॉइंट्स जो हैं इन्होंने दिए हैं, तो मैं आपको थोड़े बहुत एक दो पॉइंट पढ़ के बता देता हूँ। तो इन्होंने क्लियरली यहाँ पे लिखा हुआ है कि insurer shall send the policy document a copy of proposal form through digitally, यानी जो भी आपका डॉक्यूमेंट है पॉलिसी की कॉपी या जो भी प्रपोजल फॉर्म है वो इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटली आपको उनके ईमेल पर भेजना होगा, रजिस्टर्ड ईमेल पर या आपके मोबाइल नंबर पे। आपको एक कंसेंट लेना होगा पॉलिसी होल्डर से, यानी आपको ओटीपी से वेरीफाई कराना होगा और ये कंफर्मेशन लेनी होगी कि हाँ जी कस्टमर ने वो चीज़ें जो है एक्नॉलेज कर ली हैं। तो इसी के बाद जो है आपको वो इसके छूट मिलेगी। लेकिन अगर साथ ही साथ ये भी कहा है कि अगर मान लीजिए कोई कस्टमर है उसको फिजिकली कॉपी चाहिए ही तो आपको वो भिजवानी भी पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ भी IRDA ने कहा है और बहुत सारी कंपनियां पहले से भी इस बात का इनिशिएटिव ले रही थी कि हम डॉक्यूमेंट्स ना भेजें कस्टमर को, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं पीडीएफ में वो 100% पॉलिसी का पूरा काम करते हैं। तो बहुत लोगों की शिकायतें आती है कि हमें डॉक्यूमेंट्स नहीं मिल रहे। तो अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक कॉपी है आप उसका पीडीएफ का प्रिंटआउट भी निकाल सकते हैं, वो भी 100% काम कर सक करता है। अगर आपको किसी को फिजिकली वो दिखाना है तो आप अपने मोबाइल में या अपने टैबलेट में भी आप दिखा सकते हैं, वो भी 100% काम करता है। अगर आपने कोई हेल्थ इंश्योरेंस परचेज़ करी है, आप चाहते हैं कि वो हम अस्पताल में उसका इससे इलाज लेना चाहते हैं, तो अगर आप वहाँ पर भी डिजिटली कॉपी हॉस्पिटल को ईमेल पे या और किसी मीडियम से भेजना चाहें तो भेजेंगे, तो वो भी 100% काम करती है दोस्तों। तो ज़रूरी नहीं है आपके पास Hard Copy हो, लेकिन अभी कोविड को देखते हुए जो IRDA ने फ़िलहाल कंपनियों को कुछ राहत दी है और इसमें जो एग्जाम्पशन की तारीख है आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँचवें पॉइंट में इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक है कि इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक कंपनियां जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉपी भेज सकती हैं किसी भी क्लाइंट को, उनको फिजिकली कॉपी भेजने की ऐसा ज़रूरत नहीं है जब तक कोई कस्टमर स्पेशल डिमांड नहीं करता। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता चले कि ज़रूरी नहीं है कि फिजिकल कॉपी हो, हमारी इलेक्ट्रॉनिक कॉपी भी 100% काम करती है। और जो इंश्योरेंस कंपनीज़ हैं आजकल वो सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक पॉलिसीज़ ही भेज रही हैं। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको इस सर्कुलर की कॉपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक डाल देता हूं, तो आप वहां पर ये डाउनलोड करके इसको पढ़ भी सकते हैं पूरी डिटेल के साथ। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।